Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करूंगा तीन Stocks की। शेयर मार्केट में कमाने के लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज आपको मिलेगी, लेकिन गंवाने के लिए कुछ भी नहीं, पैसा ही पैसा आपके सामने होगा जब आप चलते हो प्रोसेस के थ्रू। आपको यकीन नहीं होगा, लेकिन ये सच्चाई है और एक बार चीजें ट्राई तो कीजिए। मतलब लर्निंग के ऊपर फोकस और अर्निंग को सेकेंडरी रख के तो देखिए। और लर्निंग के ऊपर फोकस से मेरा मतलब है कभी भी चीज मार्केट में आप इन्वेस्ट करते हो, एक रुपया, दस रुपया, सौ रुपया या फिर एक करोड़ एक लाख दस हजार, कितना भी इन्वेस्ट कर लो, लेकिन आप प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट, आप हमारी हर वीडियो में इस बात को देखते होंगे क्योंकि हमारा जो मेजर काम है वो यहाँ पे रिटेल निवेश को अवेयर करना है। लर्निंग के ऊपर फोकस रखिए, कमाने के लिए बहुत है, गंवाने के लिए कुछ भी नहीं है। मार्केट आपको पैसा ही पैसा देगी जब आप अपने डिसीजंस खुद लोगे और रिस्क को मैनेज करना सीखोगे और टिप के ऊपर काम नहीं करोगे। अब आपको यार टिप टिप के ऊपर काम, मतलब टिप कहीं से भी अगर आपको मिलती है ना, तब भी मैं आपको कहूंगा डिसीजन आपने लेने हैं, तो इसलिए एनालिसिस भी आपकी होनी चाहिए, फाइनल टच आपका होना चाहिए। अब जरा देखते हैं, एक तीन Stocks को मैं आपको दिखाऊंगा, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और खासकर टेक्निकल पार्ट की मैं यहाँ पे बात करूंगा। देखिए तीन Stocks को देखते हैं और सबसे पहले मैं आपको इन तीन Stocks को दिखाता हूं। देखिए ये जो आप देख पा रहे हो ना, ये हम वीकली थीसिस में अपने मेंबर्स के लिए कुछ चीजें शेयर करते हैं। HDFC bank, Adani transmission, Laurus labs, IDBI, Tata chemical. ये जो है चार वीक पहले की कहानी है, जब हम वीकली पे भाई weekly lions attack small corrections share करते हैं, क्लियरली लिखते हैं ये टिप्स नहीं है, ये सेटअप्स हैं, आपको अपनी लर्निंग के बेसिस पे इनको एग्जीक्यूट करना पड़ेगा और वो लर्निंग ही होती है कि कहां पे एंट्री करें, कैसे स्टॉप लॉस लगाएं। स्टार्ट करेंगे HDFC bank से। जरा HDFC bank के इस वीकली चार्ट को देखिए, क्योंकि उस टाइम पे हमने वीकली के सेटअप शेयर किए थे और आप देख सकते हो कि जो रैली थी वो 1040 से सीधे गई थी 1240, यानी कि 200 रुपए की रैली थी। लेकिन मैं आपको हमेशा बताता हूँ भाई, जब रैली आती है, अगर इस रैली को आपको काम करना है, ट्रेड करना है, तो फिर आप इन बिटवीन कैसे यहाँ पे एंट्री लोगे, तो आपको छोटे टाइम फ्रेम पे देके जाके करेक्शंस को देखना पड़ेगा और समझना पड़ेगा। लेकिन अगर वीकली का करेक्शन देखिए, एक वीक नहीं बल्कि तीन वीक की ये करेक्शंस थी, इसलिए ये चार वीक पहले इस टाइम फ्रेम पे हमें रडार, हमारे रडार में आ चुका था, भैया शेयर में जो है बदलाव दिख रहे हैं। ये चार वीक पहले की बात है जो मैं आपको बता रहा हूँ। और उन Stocks को अभी हम रिव्यू करेंगे, तीनों स्टॉक को, जिसमें HDFC bank सबसे पहले नंबर पे था। ये देख सकते हो आप, बड़ी रैली, एक फ्लैग, कई लोग इसको फ्लैग कहेंगे, कई पेनेंट कहेंगे, लेकिन हम इसको क्या कहते हैं, लायंस अटैक।
यानी कि बड़ी तेजी के बाद हॉल्ट की जो फॉर्मेशन होता है, वहां पे मैं आपको बार बार कहता हूं कि एक्सचेंज होता है शेयर्स का, यानी कि जिन लोगों ने प्रॉफिट बुक कर लिया बढ़िया बात, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो फिर नई नई ताकत आती है, नई एनर्जी आती है जो कि शेयर को और ऊपर लेके जाती है। अब आपको कि यहाँ पे रिस्क कितना है, अगर आप पूरे के पूरे सेफ मोड में यहाँ पे एंट्री करते हो तो 1240 के आसपास एंट्री आपकी बनती है। स्टॉप लॉस 1160 के आसपास, बिल्कुल बॉटम पे अगर आप स्टॉप लॉस लगाते हो तो 80 रुपए का आपका ये पूरा का पूरा रिस्क बनता है। लेकिन गेन कितना हुआ यहाँ से 1440 के लेवल पे आज पहुंच चुका है। ये फोर्थ वीक है इस तेजी का, और अब आपको क्या चार वीक मतलब एक महीना, और ये बहुत ही बढ़िया जंप, मतलब सोचिए जरा, समझिए कितना रिस्क ना के बराबर का, लेकिन रिस्क को और भी मिनिमाइज किया जा सकता है। इन लेवल्स को मैं आपको डेली टाइम फ्रेम पे दिखाता हूं कि कैसे ये चीजों को समझा जाता है। इस पूरी करेक्शन को देखिए, ये वो टाइम फ्रेम है और इस पूरे टाइम फ्रेम में जब आप देखोगे सिचुएशन कैसी बन रही थी, पूरा का पूरा ब्रेकआउट का लेवल और एक एक्युमुलेशन जोन बन रहा था। ये देखिए, अब यहाँ पे जब एंट्री हुई, जब मैं कहूंगा यहाँ पे ब्रेकआउट का लेवल आया, मैंने आपको एक बार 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 बताई है, ब्रेकआउट के नियर कंसोलिडेशन आपको देखने को मिलेगा, करेक्शन आपको देखने को मिल सकता है। ये देखिए, ये कंसोलिडेशन, ये आपका स्टॉप लॉस और भी यहाँ पे बिल्कुल लाइट स्टॉप हो जाता है। 1240 की अगर आप एंट्री करना चाहते हो तो 1225 के आसपास आपका स्टॉप लॉस बन रहा है। कितना स्टॉप लॉस हो गया? मात्र मात्र और मात्र पंद्रह रुपए का। और गेन देखिए, तेजी फिर से सिमिलर सिचुएशन बनी और सिमिलर सिचुएशन को आप देखिए कहां तक आप फिर रैली स्टार्ट हो। अब आपको यार मजा आ गया देखिए, ये तो पहला स्टॉक था, ये पहला स्टॉक था बुलिश क्रॉस के बाद की पहली करेक्शन थी डेली पे। ये देखिए पहली करेक्शन मैं इसको कहूंगा डेली पे, जो कि 20 EMA का सपोर्ट लिया। इवन वीकली पे भी ये पहली ही करेक्शन थी बुलिश क्रॉस बनने के बाद की। ऑल्दो फ्लैट करेक्शन थी, डीप वाली नहीं थी, फ्लैट करेक्शन थी, बट पहली करेक्शन थी। अब दूसरे स्टॉक को देखते हैं जिसका नाम है अदानी ट्रांसमिशन। देखिए ये हम लोग जो वीकेंड पे ही शेयर कर देते हैं ऐसी चीजें। अब इसका सेटअप देखिए यहाँ पे क्या है, अब आपको हो गया यार बिल्कुल सिमिलर स्ट्रक्चर जैसे HDFC bank का था वैसे ही यहाँ पे है। बड़ी रैली, चार वीक का हॉल्ट, ये चीजें अपने आप में बहुत कुछ होती है, लेकिन इसको समझने के लिए थोड़ा सा आपको डीप लर्निंग चाहिए होती है, कहाँ से एंट्री करूँ, कैसे करूँ, अगर नेगेटिव जाएगा तो कब निकलूं। और ये देखिए, और ये सब कुछ हुआ आरएसआई के 60 के एरिया में। जरा सोचिए, एसिड एरिया में हुआ और उसके बाद ये जो ब्लास्ट हुआ, तीन सौ रुपए से शेयर सीधे जाके 400 समथिंग दो हफ्ते के अंदर। बहुत ही बढ़िया बात है, मजा आ गया देखिए, मजा आ गया देखिए। रिस्क देखिए कितना है, 300 पे एंट्री है तो 280 का रिस्क, और गेन देखिए मात्र 20 रुपए का रिस्क के साथ गेन सीधे 400 पार, यानी कि 100 रुपए का गेन और 20 रुपए का रिस्क। अब आपको क्या मजा आ गया देख के। लेकिन मैं आपको कहूंगा लर्निंग को प्रायोरिटी पर रखिए, अर्निंग को सेकेंडरी में रखिए, आपको ऐसे कमाई के बहुत मौके मिलेंगे। मार्केट में बहुत पैसा है, अंधाधुंध पैसा है, बस आपको मार्केट में पैसा डुबाना नहीं है, जस्ट कमाना है।
जरा लेवल को देखिए, सेम सिचुएशन डेली पे, एक दो तीन, बार बार रिजेक्ट हो रहा प्राइस। अब हुआ ब्रेकआउट, आया पुल बैक और आया मजा, वापसी जब बनी और ये आपका स्टॉप लॉस, और देखिए क्या बाउंस आया, जबरदस्त। इन सारी सिचुएशन को जब आप देखोगे तो आ जाइए आरएसआई पे, पुल बैक और आरएसआई के नेक्स्ट लेवल कहाँ गया देखिए। अब आपको यार मजा आ गया, ये तो बहुत ही बढ़िया कमाई हुई। तो ऐसी सिचुएशन में आपको कहता हूं कि इनको देखिए। तीसरे स्टॉक की तरफ मैं आपको लेके चलता हूं, टाटा केमिकल। वहां पे आपने देखा वो लिस्ट इसलिए मैंने आपके साथ शेयर करी थी। टाटा केमिकल बड़ी कैंडल, चार छोटी छोटी कैंडल और बड़ा धमाका, अभी धमाका इन प्रोग्रेस है, ये धमाका इन प्रोग्रेस है, खत्म नहीं हुआ है। और आप देखिए इसी चीज को टाटा केमिकल्स को मैं डेली टाइम फ्रेम पे आपको लेके चलता हूं, आपको और मजा आने वाला है। करेक्शन और उसका रेजोल्यूशन, ये पॉइंट देखिए, बिल्कुल बॉटम पॉइंट आरएसआई। जब प्राइस पे कुछ नहीं दिखता तो आरएसआई पे जाके देख लीजिए, आपको प्राइस पे भी दिखेगा लेकिन आरएसआई पे और अच्छे से दिखेगा आपको। देखिए हायर लो हायर हाई, और ये लास्ट पॉइंट अभी जो एंट्री का, अगर जिसको सेफ एंट्री करनी थी ये लास्ट पॉइंट है 330 का एंट्री लेके बड़ा धमाका। अभी करेक्शन आई थी, फिर करेक्शन रिजॉल्व हो गए, फिर से भागने लग गया। जरा सोचिए, कोई मैं कहूंगा हार्ड एंड फास्ट ऐसा नहीं है कि एक रिटेल निवेशक ये सारी चीजें सीख नहीं सकता। सीखने के लिए लगन होनी चाहिए, इन्वेस्ट करने के लिए थोड़ा सा करेज भी चाहिए, क्योंकि आप proper stop losses risk management के साथ चल रहे हो तो आपको मतलब धीरे धीरे, इसीलिए मैं आपको कहता हूँ कि करेज तभी आएगा जब आपके ऊपर लर्निंग को, आपकी अपनी एनालिसिस के ऊपर कॉन्फिडेंस होगा, और उस कॉन्फिडेंस तब आएगा जब आप प्रैक्टिस करोगे। प्रैक्टिस करोगे और उसमें भी पैसा नहीं गवाओगे, तब आपका अपने आप कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा। यानी कि आपको लेनी पड़ेंगी छोटी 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 ट्रेड्स, छोटी छोटी इन्वेस्टमेंट, चाहे एक शेयर दस शेयर, वो छोटा छोटा इन्वेस्टमेंट जब आप करते रहोगे ना धीरे धीरे करके, जब आपका कॉन्फिडेंस हो जाएगा तब ऑटोमेटिकली आप एक शेयर से दस पे जाओगे, दस से सौ पे जाओगे। मैं तो यही कहता हूँ भाई ग्राउंड लेवल से काम कीजिए, ग्राउंड लेवल से रूट से चलिए। रूट से जब आप चलोगे तब आपको लगेगा भाई, जब आप टॉप पे पहुंचोगे ना तब आपको जो बेस होगा वो क्लियर रहेगा, तो जिंदगी भर कभी स्टॉक मार्केट में मात नहीं खाओगे। अब अगले स्टॉक की तरफ चलता हूँ, लॉरस लैब्स की तरफ। ये तीन स्टॉक तो बड़े धमाके इन्होंने दिए, लेकिन एक लॉरस लैब्स था, उसमें ऐसा क्यों हुआ कि वो नीचे आ गया। अब आपको दिखाता हूं मैं उसको, उसमें भी तो आप समझोगे उस पार्ट को, वो भी हमने ऐड जरूर किया था, लेकिन लर्निंग के बेसिस पे एग्जीक्यूशन था। तो ये देखिए बड़ी कैंडल, यही वो तीन वीक्स है जब छोटी छोटी कैंडल्स बन रही थी। यहाँ पे आप देखिए प्राइस जरूर दूर है, लेकिन मुझे यहाँ पे तो वीकनेस दिख रही थी, वो वीकनेस दिख रही थी आरएसआई पे। बाकी शेयर्स में अगर आप देखो तो आरएसआई इस तरीके से पॉजिटिविटी आपको दिखा रहा था, लेकिन यहाँ पे आरएसआई ऑलरेडी पीक पे जाके डाउन साइड का मोमेंटम दिखा रहा है। आप देख सकते हो इस वीक का आरएसआई देखिए, ये पहले का आरएसआई है, और इस, इस पॉइंट का आरएसआई देखिए, जरा देखिए सिचुएशन। तो ये आपको दिखा रहा था बियरिश डाइवर्जेंस। तो यही चीज लर्निंग के ऊपर, तभी तो मैं आपको कहता हूँ हम खाली सेटअप शेयर करते हैं, एग्जीक्यूशन होता है मेंबर्स के ऊपर, और मेंबर्स का यहाँ पे आता है कि हाँ भाई ये तो हमें बियरिश डाइवर्जेंस दिखा रहा है, यहाँ पे ये सेटअप वीक है, इसको थोड़ा सा दूर रखो, और ऑल्दो ये मूविंग एवरेज से काफ़ी दूर भी है तो इसको थोड़ा सा साइड रखो, ये ऑलरेडी बहुत भाग चुका है, इसमें रिस्क लेवल हमारा ज़्यादा है तो हम यहाँ पे अभी दूर रहेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो इस तरीके से लर्निंग के ऊपर काम करोगे तो पैसा ही पैसा मार्केट में। इसलिए मैं रिटेल निवेशक से कहता हूँ कि कभी भी जल्दबाजी में नहीं आना है। मार्केट गिर रही है तो कोई दिक्कत नहीं, आपको मौका मिलेगा। मार्केट यहाँ ज़िंदगी भर रहने वाली है, ऐसा तो है नहीं कि एक दिन आई दूसरे दिन चलेगी, मार्केट यही रहेगी। आपने देखा कोरोना आया, मार्केट गिरी, मार्केट वापस उन्हीं लेवल्स पे आ चुकी है, मार्केट फिर से करेक्ट हो सकती है, मार्केट और भाग सकती है। तो आप अपने थीसिस के ऊपर रहें, अपनी अर्निंग के ऊपर, अपनी लर्निंग के ऊपर। लर्निंग होगी तो अर्निंग होगी, ये चीज़ें समझें। फिलहाल वाइंड अप करते हैं वीडियो को। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, साथ के साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और टेक्निकल एनालिसिस सीखने के लिए आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। Thank you, thank you for watching the video.